आज है nagpanchmi और आज बोरिंग रोड में बहुत ज़्यादा भीड़ है, इतना भीड़ है ना। और मेरा बेटा आया है और क्या किया है ना कि मतलब सांप को देखिए फोटो दिखा रहा है और सांप को दूध दूध पिला करके आया है। और क्या किया,
सांप को पहली बात हम दूध नहीं पिलाते, कोई भी सांप दूध नहीं पीता, सांप में एंजाइम नहीं होता दूध पचाने का। तो ये अंधविश्वास जो है ना तुम लोग बंद करो,
हाँ सांप ये क्या सांप में एंजाइम नहीं होता है दूध पचाने का।
दूध पचाने का, ठीक है।
तो इतना आज मंदिर में शिवालय में जो भीड़ लगा हुआ है
इसीलिए हमको इतना गुस्सा आया कि जब वो पीता नहीं तो मुंह घुसा के उसको जबरदस्ती पिला रहे हैं।
दांत तोड़ करके, तो आज बहुत गुस्सा है।
कभी नहीं करना चाहिए। अगर नाक का बता रहे हैं उसका दांत टूट जाता तो खा नहीं पाता, मुश्किल से कितना जिएगा, तीन से चार महीना, चार से छह महीना।
हम्म, हाँ
उनको इतना गुस्सा आया कि हम
अगर बोल रहा है कि बैग में हम लेकर के चले आए हैं, देखिए यहाँ पर बैग है, अब बोल रहा है कि बड़ा नाक, अब बार बार उसको खोल रहा है। देखो इस तरह से नहीं करो। देखिए ठीक है, आज के दिन हम ये बोलते हैं, आज मेरी सासू माँ का पुण्यतिथि भी है, आज nagpanchmi के दिन ही मतलब उनका पुण्यतिथि है। तो मंदिर में तो लेकिन दूध लावा सब खिलाता है सांप को, ऐसा थोड़ी ना है। मंदिर में जाके देखो तो। और क्या किया है, सांप को पकड़ लिया है, बोल रहा है काला बैग एकदम इसका भारी लग रहा है ऑफिस का बैग, अब बोल रहा है इसमें भर करके ले आए हैं, ऐसे मत करो। तब से मैं बैग लेके मेरे आगे पीछे आगे पीछे घूम रहा, सही में लाया है, हैं?
खोल लो।
<laughs> देखिए ये बैग इतना भारी लग रहा है, देखिए ये बैग भारी लग रहा है और सही में देखिए ये बैग हिल भी रहा है, देखिए दिखा देते हैं। देखिए देखिए ये बैग में भर करके और लाया है और देखिए बैग जो है ना धीरे धीरे हिल भी रहा है। तो ऐसा म-, मत करो बाबू, ये घर है, जा करके जहाँ से लाया है ना चुपचाप से छोड़ दो, हम कह रहे हैं। क्या बोल रहे हैं
फिर से बोलो।
तुम? देखो ये घर है, ये मंदिर नहीं है, तुम जहाँ से लाया है ना बाबू छोड़ दो। अब बार बार बोल रहा है कि हम निकालेंगे। और देखिए ये बैग जो है ना धीरे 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 देखिए कितना हिल रहा है, भर करके ले करके चला आया है। मतलब ऐसे नहीं करो बाबू। और देखिए सही में इसमें बैग में भर करके ले आया है और इतना बैग हिल रहा है। हम अभी तक देखिए एक बज गया है ना, इतना मतलब जब से आया है बारह बजे से एकदम डरा रहा है और इतना डर लग रहा है। तो मतलब देखिए कोई मतलब सांप से डर नहीं लगता, लेकिन सांप सांप ही होता है। आप खूब बढ़िया से हाथ उत में पकड़ उकड़ करके हमारे फोटो वोटो खिंचवा लिया है, अब बैग उग में भर करके ले। सही में लेकर के आया था, लेकिन इसका मतलब था कि हम घर में नहीं रखेंगे, इसको ले जाके जंगल में छोड़ देंगे। और क्योंकि उसको मतलब सांप को क्या होता है, दूध नहीं पचता है। लेकिन मान लीजिए एकदम काला रंग का वीडियो बनाने के लिए मना किया, लेकिन फोटो देखिए हम लगा दिए हैं और मान लीजिए कहीं काट लेता। और मतलब आज के दिन ना देखिए अभी किसी तरह हम सब्जी और चावल बनाए हैं, तो इस तरह का हरकत नहीं करना। और मान लीजिए कि मतलब हाथ में पकड़ के तुम बैग में ले आया, कहीं काट लेता, कहीं क्या करता। तो एक मतलब घटना बताती हूँ, जैसे मेरे पापा दो भाई हैं और छोटे वाले मेरे जो मतलब छोटे पापा है ना वो सहरसा में रहते थे। तो उनके यहाँ सबसे बड़ी लड़की हुई जो मुझसे मतलब तीन या चार साल की छोटी होगी। तो मेरी मम्मी और सब लोग, सब हम लोग मतलब मेरे चाचा लोग सब ज्वाइंट फैमिली में रहते थे। तो इसी तरह जब वो जन्म ली ना तो जिस तरह से सांप का केचुल होता है ना तो उसी तरह केचुल में वो लिपटी हुई थी और जन्म ली तो इतनी खूबसूरत, जैसे मेरा नाम लीना था तो उसका नाम मोना रख दिया गया। तो उस समय मेरे छोटे पापा सहरसा में पोस्टिंग थे तो जैसे जैसे धीरे धीरे वो बड़ी होने लगी, लेकिन उसका जो आँख का खूबसूरती था ना, जैसे एक नाग जो होता है ना मतलब आँख एकदम ब्राउन कलर का, सेम उसी तरह का आँख लगता था जैसे कोई नाग कन्या हो। बहुत ही खूबसूरत। तो एक दिन हम मतलब टेंथ में उसमें हम पढ़ रहे थे और वो थी शायद फाइव सिक्स में तो बोली कि मतलब दीदी आप आइए भेंट करने के लिए। तो हम सोचे चलो उधर से ही सहरसा सहरसा हम कभी नहीं गए। तो एक दिन के बाद बहुत ही मतलब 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 ऐसा न्यूज़ आता है ना कि शायद बताने लायक नहीं है। वो बैठी हुई थी और सीढ़ी के पास उसका छोटा भाई था और अचानक से लगा कि जैसे कुछ काट दिया है। तो वो अपनी मम्मी को बोली कि मम्मी देखो ना, लगता है कुछ काट दिया है, तो हमको पापा से भेंट करवा दो। तो मेरे छोटे पापा ऑफ़िस गए हुए थे, जल्दी जल्दी आए हैं और जल्दी से हॉस्पिटल लेकर के आए तो पता चला कि सांप मतलब काट लिया है। उसके बाद फिर सब लोग हॉस्पिटल लेकर के गए, तब तक तो मुँह से फेर निकला, लेकिन वो नहीं बची। और बोलते बोलते मेरा रोआ सिहर रहा, वो नहीं बची। उसके बाद जब उस सीढ़ी को तोड़ा गया तो अंदर से एकदम नाग, बहुत ही भयंकर नाग निकला, कितना लंबाई था उसका कोई अंदाज़ा नहीं है। तो सब लोग यही बोला कि वो नाग कन्या थी तो उसको मतलब लेकर के चला गया। और जब हुई थी तो केचुल में ही हुई थी। लेकिन बहुत दिन तक मतलब मेरे मतलब बड़ी बेटी थी घर की तो मेरे छोटे पापा का मतलब दिमागी हालत बहुत ख़राब होने लगा और उसको केला का थम में बाँध करके फिर नदी में मतलब बहाया गया और बहुत दिन तक इंतज़ार देखते थे कि कहीं वो ज़िंदा वापस चले आए। तो मतलब उसके बाद ये आज बहुत दिन के बाद इतना बड़ा हो गया है, लेकिन क्या बोले और बोला कि नहीं मतलब ज़बरदस्ती इतना सब दूध पिला रहा है तो सांप के साथ मतलब जीवन के साथ खिलवाड़ कर रहा है, लेकिन अभी छोड़ करके कहाँ छोड़ के आया?
जंगल में।
जंगल में छोड़ के आया।
गंगा नदी के पास मरीन ड्राइव।
मरीन ड्राइव के पास छोड़ करके आया तो जंगल में गंगा नदी के पास छोड़ के आया। लेकिन अब ऐसा हरकत नहीं करना बेटा, ठीक है ना? चलो, सब व्यूवर्स तो बोल रहे थे कि बेटा को नहीं चाहिए कि इस तरह से। बोलो कि नहीं, बोलो। ठीक है। <laughs>